C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे आसपास का पाठ पंद्रह, Mandi se ghar तक, पृष्ठ एक सौ उन्नीस। रात में दिन। मैं वैशाली हूँ। मेरे बाबूजी सब्ज़ी बेचते हैं। इस काम में अम्मा, भैया, छोटू और मैं भी मदद करते हैं। पता है हम काम कब शुरू करते हैं? सुबह के तीन बजे, जब बहुत से लोग गहरी नींद में सोए होते हैं, तब हम अपना काम शुरू कर देते हैं। बाबूजी, अम्मा, भैया और मैं पिछले दिन की बची हुई सब्जियाँ बोरियों और टोकरियों में से निकालते हैं। ताज़ी सब्जियाँ जो Mandi से लानी होती हैं। कभी-कभी छोटू भी इस काम में मदद करता है। काम को निपटाकर जब सब चाय पी रहे होते हैं तो टेंपो के हॉर्न की पौं पौं सुनाई देती है। फिर बाबूजी, भैया और चाचू मोहल्ले के और लोगों के साथ टेंपो में सब्जी लेने Mandi जाते हैं। पृष्ठ 120। क्या तुम्हारे घर में भी किसी को सुबह बहुत जल्दी उठना पड़ता है? किस समय, किस काम के लिए? दिन की तैयारी। बाबूजी के जाने के बाद छोटू, अम्मा और मैं पिछले दिन की बची सब्जियों को बोरी पर रखकर पानी छिड़कते हैं। सुबह लगभग साढ़े छः बजे तक बाबूजी Mandi से ताज़ी सब्जियों के टोकरे और बोरे लेकर घर पहुँच जाते हैं। उस समय तो मानो घर में ही सब्जी Mandi लग जाती है। बैंगन, आलू, टमाटर, भिंडी, पेठा, घिया, मिर्ची आदि सब चारों तरफ दिखते हैं। घर के सब लोग मिलकर इन सब्जियों को छांटते हैं। जो सब्जियां कच्ची होती हैं और बेचने के लिए तैयार नहीं होती, उन्हें अलग रख देते हैं। ये सब काम जल्दी-जल्दी ख़त्म करने की कोशिश होती है, जिससे बाज़ार जल्दी पहुंचा जा सके। पृष्ठ 121। सात बजे तक सब्जियों को ठेले पर लगाकर बाबूजी और भैया बाज़ार चले जाते हैं। बाबूजी कहते हैं कि अगर देर हो जाए तो ग्राहक दूसरे सब्जी वालों से सब्जियां खरीद लेते हैं। बाबूजी के जाने के बाद मैं स्कूल के लिए जल्दी-जल्दी तैयार होती हूँ। मुझे भी तो साढ़े सात बजे तक स्कूल पहुँचना होता है।
बाबूजी बाज़ार में। छोटू का स्कूल दोपहर का है। वह थोड़ा आराम करके बाबूजी और भैया के लिए नाश्ता लेकर बाज़ार पहुँच जाता है। थोड़ी देर वह ठेले के पास रहता है, फिर दोपहर में स्कूल चला जाता है। कभी कभी शाम को स्कूल के बाद भी वह बाबूजी की मदद के लिए उनके पास जाता है। बाबूजी पिछले दिन की बची हुई सब्जियों को पहले बेचने की कोशिश करते हैं। पृष्ठ 122। बाबूजी पिछले दिन की सब्जियाँ पहले बेचने की कोशिश करते हैं। वे ऐसा क्यों करते होंगे? क्या तुमने कभी सूखी या सड़ी गली सब्जी देखी है? कहाँ? तुम्हें कैसे पता चलता है कि सब्जी खराब हो गई है? छोटू अपने परिवार की मदद करता है। आपके विचार में छोटू ने इससे क्या सीखा? आप अपने परिवार के बड़े लोगों की मदद कैसे करते हैं? जैसे जैसे पिछले दिन की सब्जियाँ बिकती जाती हैं, भैया बोरियों में से ताज़ी सब्जियाँ निकालकर ठेले पर लगाते जाते हैं। साथ ही सब्जियों पर पानी छिड़कते रहते हैं, जिससे वे सूख न जाएँ, खासकर गर्मियों में। बाबूजी और भैया रात को दस बजे तक सब्जियाँ बेचकर घर लौटते हैं। तब तक मैं और छोटू तो सो ही चुके होते हैं। घर के बाकी सब लोग ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे तक ही सो पाते हैं। केवल चार घंटे बाद सुबह तीन बजे शुरू होता है हमारे परिवार का नया दिन। हम तुम्हें कुछ समय बता रहे हैं। तुम्हें बताना है कि उस समय तुम और वैशाली क्या-क्या कर रहे होते हो। समय सुबह के तीन बजे। वैशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो? सुबह के छः बजे। वैशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो? रात के दस बजे। वैशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो? तुम्हारे घर में सब्जियाँ कहाँ से आती हैं? उन्हें कौन लाता है? पृष्ठ 123। सब्जियों के साथ कुछ खेल। अब की बार जब घर से भिंडी आए तब कुछ भिंडी लेकर देखो, क्या ये सब भिंडियाँ एक ही नाप की हैं? उनमें से सबसे लंबी और सबसे छोटी भिंडी छांटो और नाप कर लिखो। क्या उनके रंग एक से हैं? क्या वे एक जितनी मोटी हैं? दो भिंडियों को लंबाई में काटो। क्या उनमें एक जितने बीज हैं? कॉपी में उनके चित्र बनाओ। सीमा की मम्मी बाजार से कुछ फल सब्जियाँ लाई हैं, जिन्हें चित्र में दिखाया गया है। चित्र में उन्हें ढूंढो और रंग भरो तथा उनका नाम भी वहीं लिखो। पृष्ठ 124। पता करो।
यहाँ पर कुछ फल और सब्जियों की सूची दी गई है। उनमें से कौन-कौन से फल और सब्जियाँ पहले ख़राब हो जाएँगे और कौन से कुछ दिन तक रखे जा सकते हैं, उनके नाम तालिका में ठीक जगह पर भरो। तुम अपनी तरफ से कुछ और नाम भी सूची में डाल सकते हो। तालिका में दो कॉलम बनाओ। एक, जल्दी खराब होने वाले फल और सब्जियाँ। कॉलम दो, कुछ दिनों तक रखे जा सकने वाले फल और सब्जियाँ। अब हम तुम्हें फल और सब्जियों के नाम बताते हैं। पालक, आलू, केला, टमाटर, नाशपाती, चीकू, अनानास, लौकी, प्याज, फूल गोभी, खीरा, अंगूर, अदरक। इनमें से कुछ फल और सब्जियाँ छूने से चिकनी लगती हैं और कुछ खुरदुरी। इनके नाम छांटकर सही सूची में लिखो। सूची हैं चिकनी सब्जियाँ और खुरदुरी सब्जियाँ। पृष्ठ 125। किसी एक फल या सब्जी का नाम लिखो जो तुम्हें उठाने में सबसे भारी लगे। उसका चित्र कॉपी में बनाओ। तुमने जो फल और सब्जियाँ खाई हैं उनमें से सबसे हल्का फल या सब्जी कौन सी है, उनके नाम लिखकर कॉपी में चित्र बनाओ। तीन ऐसी सब्जियों के नाम लिखो जिनमें बीज नहीं होते। हम एक तालिका दे रहे हैं, उसे पूरा करो। तुम इसमें अपनी पसंद के तीन और नाम जोड़ सकते हो। तालिका है: सेब, रंग रिक्त स्थान, लंबाई रिक्त स्थान, मात्रा आधा किलो, दाम रिक्त स्थान। केला, रंग रिक्त स्थान, लंबाई रिक्त स्थान, मात्रा एक दर्जन और दाम रिक्त स्थान। आलू, रंग रिक्त स्थान, लंबाई रिक्त स्थान, मात्रा आधा किलो, दाम रिक्त स्थान। इसमें तुम अपनी पसंद के तीन नाम और जोड़ सकते हो। अपने इलाके के किसी सब्जी बेचने वाले व्यक्ति से बातचीत करो। उनसे ये प्रश्न पूछकर कॉपी में एक छोटी सी रिपोर्ट बनाओ। उनका नाम क्या है? उनके घर में कितने लोग हैं? कितने बच्चे हैं? उनके बच्चों के नाम और उनकी उम्र क्या है? सब्जी बेचने में उनकी मदद कौन-कौन करते हैं? ठेले, रेहड़ी, दुकान पर उनके अलावा कौन-कौन बैठते हैं?
वे कौन-कौन सी सब्जियाँ बेचते हैं? वे कितने बजे काम शुरू करते हैं? वे दिन में लगभग कितने घंटे काम करते हैं? पृष्ठ एक सौ छब्बीस। हम एक तालिका दे रहे हैं। इनमें से किन्हीं तीन सब्जियों के बारे में कुछ बातें पता करो। तीन सब्जियाँ चुनो, सब्जी एक, सब्जी दो, सब्जी तीन। अब इनके बारे में ये बातें पता करो। सब्जी का नाम, उसका दाम, कौन सी जगह से लाई जाती है, एक बार में वे कितनी सब्जी खरीदते हैं, यह सब्जी किन महीनों में ज़्यादा आती है। Mandi se ghar तक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे आसपास का पंद्रहवां पाठ।